हनमान जी महरात तो कथा में इनकी पहचान क्या है कथा में सबसे पहले पहुंच जाते हैं और सबसे बाद में जाते हैं राम जी से जब रनमान जी कौ मांगने का मौखना है कि अन्मान मांगो क्या चाहते हैं हनमान जी बोले जहाँ जाए आपकी कठा हो वहां पहुंच जाए रामёmod Śके स्का मतलब तुम कठा तो एक जगए नहीं इसी टाइम पर यहाँ भी कठा हो रही कहीं और हो होगी अभी अम मां ख़बर मिली कलीबात पर सो रही है हमारे नां एक समय में अने जग vanish तो इसका मतलब यह तोड़ी के यहीं पर हनोन्मान जी आये वहां नहीं होंगे भारत में भी कथा चल रही होगी विदेशों में भी तो क्या हनमान जी एक अई कथा में पहुंचते बोले नहीं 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 राम जी ने कहा मांगो तो हनमान जी बोले जहां जाए आपकी कता ओब है वहाँ वहाँ हम पहुंच जाएं राम जी मुस्कुराकर बोले अरे हनमान जी तुम बड़े चत्र हो क्यों आप इस बर्दान के साथ साथ यह मांगना चाहेती की कथा तो अनेक जगय सुरू होगी अनेक रूप बना करके हम पहुंच जाएं अनेक रूप बदलने की जमता मांग रहे हो अनेक रूप इसको भी इसको भी सुनिये राम जी जब गोलोक जाने लगे है तो श्री हनमान जी ने कहा कि दास को आ गया राम जी ने कहा कि कुछ नहीं चलो साथ में हनमान जी बोले क्यों नहीं जाओगे हनमान जी बोले हमारे बिना रह लोगे हनमान जी बोले हम आपके बिना कैसे रह पाएंगे हमें तो आपकी कथा परी है ह हम कथा के सहारे रहने हैं तो राम जी ने का कि मैं हमारे साथ चलो आपके साथ पर वहां आपकी कथा नहीं हैं और अप हम तो हैं पर आपकी कथा नहीं है हम तो वहां रहना चाहते हैं जहां आपकी कथा भी हो और आप भी हो जहां राम कथा होगी तो वहां कथा भी होगी और आप भी राजमान होगे हमें कथा का भी सानद मिलेगा और राम जी का भी सानद मिलेगा